गुद्बॉर्णिंग इस्टूदेंट्स हम थर्ड चेप्टर दा फॉल्स फाइट का एक्सरसाइज कर देख रहे हैं इसमें फॉस्ट है त्री वर्ड्स इन इच ग्रोप है अल्मोस्ट असेम मीनिंग वर्ड बट वर्ड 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 यहां पर आपको चार वर्ड लिखे ह ठीक है चार वर्ड दिये हुए है जिसमें तीन वर्ड की अल्मोस्ट सेम मीनिंग है और जो चौथा वर्ड है वो थोड़ा डिफ्रेंट है तो डिफ्रेंट है उसको हमको क्या करना है पॉइंट आउट करना है जिससे यहां पर लिखा है एंगर बिटरनेस फ्यूरी एंड डिवर्ड एंड ब्रें ब्रेत तो यहां पर बिटा जो आपका बिटरमेस एंगरी का मतलब गुसशpants होता है और यह मेनिंगा फ्यूरी एंड ब्रैःत का मतलब भी आपकर क्या होता है आउट गुस्सा देखाना बट दिस बिटरनेस बिटरनेस मतलब तो कड़वाहत होती तो it's different अब समझ में आ गया होगा ना किस तरीके से पिक करना है ओके बच्चों सेकंड देखिए एनोइड ग्रूमी सेड सौरोफुल अब देखिए इसे सेड सेड मतलब दुखी होता है सौरोफुल दुखी होता है ग्रूमी दुखी होता है किसी एक पर चिलाना दुख नहीं होता है चिलाना होता है ओके थर्ड देखिए एमीवल कॉर्टियस लैनियंट और पोलाइट ओके बच्चों पोलाइट है कॉर्टियस एमीवल का मतलब भी होता है उदार होना लेकिन लैनियंट की मीनिंग आपकी पोलाइट महीं होती है ओके नेक्स्ट डिस्पाइस डिस्डेन स्कॉल्ड और स्कॉर्ण यह जो डिस्पाइस है डिस्डेन है स्कॉर्ण है इन सब के मितलब होती है इसे आमें किसी चीज़ा घिन होना ठीक है और स्कॉल्ड का मितलब होता है इसी को डाटना ठीक है teacher is called to students तो घिन होना और डाटने में difference है समझ रहे हो न स्कॉल्ड is different from here fifth annexity distress pain and sorrow sorrow distress annexity एक तरीके से सारे किसी चीच के हैं वो और ही मतला हमें किसी चीच की परिशानी हो रही है हाना उत्सुक्ता परिशानी कुछ जानने के लिए और pain मतलब होता है दर्द तकलीफ है कुछ को के बच्चों उसके बाद देखिए page turn करें यह दिखिए यह आपर 500 घू वर शूइंड रिएक्शन राइट प्लस्न व्र्ट using options कि लिएक्षं can च्यांद माइनस व्र नीकिटिब रिएक्शन देखिए धिर प्र एंपर YouTube उसकी और्टफुल terrific terrific means deravni है तो इसमें भी हम क्या लिखतेंगे minus amazing amazing मतलब तो बहुत अच्छी चीज होती है तो हम इसमें क्या लिखेंगे plus super भी अपन बोलते हैं न मतलब अच्छी चीज के लिए हम बोलते हैं plus terrible terrible का मतलब क्या होता है यह भी deravni से related है तो minus रिमार्केबल मतलब कोई अच्छी चीज होती है तो हम रिमार्क करते हैं प्लस कि उसमें क्या अच्छा है एक्सिलेंट प्लस नॉंसेंस माइनस किसी को नॉंसेंस बोलतो तो चुड़ जाते हैं ना कि निगेटिव रियक्षन हैं तो यह पांच प्लस को बेस दोंगी लेकिन आपको देको मैं समझा देती हूं वाड़ वर शेक्चिली प्लान क्या था एक काव खरीदने का था ना और फिर उसे दूद दही बनाने का था तो शेक्चिली प्लान वस टुबाय काव वन आ गॉट सम मानिकि जाब मेरे पस कुछ पैसे आ जाएंगे तो गायए खरीदिमा खरेंगा हांभु प्ल이식 सेक्चिली बाय बायट यह की थे वाट खरीद के लाही थी थी फाइप पोरीट के लाही थी ऑक है कि वाइद शेवा आ यंटौ ईस्ट हरा गुट की दिना ही स्री है ब्रॉट एँ pasture हर यह What made his husband so angry? उसकी husband को गुसा क्यों आया? The husband became angry when his wife told him that she would carry some milk in the fifth pot to her mother. वो इसमें पाच्वे pot में थोड़ा दूद अपनी mother को देगी. इसलिए उसको गुसा आया. Why did the neighbor start beating sick chili? याद आया? क्यों beat करना start क्या था? The neighbor started hitting sick chili to make him realize the truth. Truth को realize करने के लिए sick chili को beat करना start कर दिया था. ओके बच्चों, मैं कॉशनान सा भीज दूँगे. उसके बाद बच्चों, यह complete sentence है. तो यह आप मेरे साथ, मैं इसमें complete कर रहे हूँ. आप इसी वीडियो से देखे, complete कर ले जएगा. फिर्स्ट है, शेख चिल्ली और इस वाइब लिवड. क्या एक रस में? इन आ वैलेज. इन आ वैलेज. शेख चिल्ली ग्राब्ड दा पॉट वन बाई वन आण्ड. शेख चिल्ली ने सारे पॉट को एक एक करके ग्राब्ड कर दिया. आण या कर दिया था? श्मास्ट दैम. आल अगांस्ट या लिग दू. आल अगांस्ट लाइबावल. ठीक है यह second वाले का है इसके बाद आप उपर से लिख लीजेगा I worked and sweet all days and buy a cow and मैं दिन भर काम करके पसीने बहाँ के यह गाये खरीद के लाऊंगा and क्या आएगा है आपे and you give away the valuable milk to your mother मैं अतना मेहनत करके आउंगा और तुम वैल्यूवल मिल्क अपनी मा को दे दोगी I have been planning it for months and your cow मैं अतने मन्त से planning कर रहा था और तुमारी गाये ने क्या कर दिया यूर काव हैव बीन इटेंग आल दा वीट एंड कॉर्ण तुमारी गाये ने मेरे सारे गेहु और कॉर्ण खा लिए गहिंगे समझ में आगे किस तरह किसा लिखना है यह जो इसका आंसर है फ़र्सका तो चोटा सा है सेकंड का उपर लिखा है उसके बाद देखिए बच्चो क्या लिखा है some words some words are given in the box put them in the right column उनको यहाँ पे कुछ words दिये हुए है उनको हमें right columns में डालना है columns काई काई के बने है एक person का है place का है animal का है and things का है it means noun है नाउन की definition होती है noun is the name of person place or thing ठीक है noun की definition है ओके तो हमें क्या करना है आप बताइए निडल कहां जाएगा निडल जाएगा थेंग में निडल बैट बैट बीसी में जाएगा कार कार भी thing है आगरा आगरा तो place लिखा हुआ है बैंच बैंच बीसी में आएगा ग्रेप्स ग्रेप्स भी thing है मदर टेरीसा मदर टेरीसा किचिन किचिन प्लेस होता है रमन रमन लिखा हुआ है गीता गीता लॉयन एनिमल है कैट एनिमल है पुटेटो थिंग है बात्रूम प्लेस होता है टुमेटो मैंगो टुमेटो मैंगो डॉग किसमे आएगा यहां डॉग लिखा हुआ है ओके डैली कहां जाएगा आपका प्लेस में जाएगा ओके ब्लैक बोर्ड आपका थिंग्स में जाएगा ब्लैक बोर्ड मैंने बी बी लिखतीया है इस लिए समझ लेना चार्ट इस अल्सों here room is coming place golo is a name kitten is the name of baby of cat Wopal is a city, it means place Gandhiji come in person Zebra Animal Elephant is also animal Jug is a thing क्लास्रूम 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 लास्ट वन इस पैगोड ओक बच्चो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पेज नबर 17 कराऊंगी यहां तक आप कॉपी में कर ली जाओंगे थैंकियो सो मच